अश्लाम लीकुम दोस्तो कैसे हैं आप सब दोस्तो आपको लग रहा होगा कि आज हम आपके लिए सिर्फ जानरों की वीडियो लेकर आए हैं लेकिन आपको बता दे आज हमारे पस इसके इलावा और भी इंट्रस्टिंग वीडियोज हैं तो आज की ये वीडियो बहुत के लिए एक खास महारा चाहिए दोस्तो इस वीडियो में देखें किस तरह ये बकडी का बच्चा अपनी जंपिंग स्किल्स दिखा रहा है और इस गधे को परेशान कर रहा है क्या आपने पहले किसी बकडी के बच्चे को इस तरह से जंप करते देखा है दोस्तो अब इध कि दोस्तो इस वीडियो में देखें एक परिंदा पानी में गिर जाता है तो परिंदे के साथि इस पर हंस रहे हैं ये बहुत कमाल की वीडियो है क्या आप भी कभी अपने किसी दोस्त की गिरने पर से हंसे हैं दोस्तो इस वीडियो में देखीं ये तीनों किस तरह अपनी इस कश्ती पर डटे हुए हैं और ये कश्ती ढूबती जा रही है बगर मजाल है कि ये लोग जड़ा सा भी हिल जाएं दोस्तो इस वीडियो में आपको एक अजीब सा व्यू देखने को मिलेगा पता नहीं इन्मच्छियों को पानी में क्या दिखा इसे देखकर ये नहर की किनारे से बहार आने लगी इस वीडियो में देखें ये मशीन किस तरह काम कर रही है और ये शकस मज़े से खड़ा इसे देख रहा है ये मशीन वाटिक कमाल की है जो इस मुशक्कत वाले काम को बाअसानी कर रही है दोस्तों कि आपने समंदर किनारे कभी इस तरह का वीउ देखा है ये वीउ रषिया के Black Sea Coast से लिया गया है इसे देखने के बाद आपको इस बाद का अंदाजा हो गया होगा कि समंदर किनारे जिन्दी हमेशा खूबसूरत नहीं होती दोस्तो इस वीडियो में देखें किस तरह ये डोग एक वैक्यूम कलीनर से डर जाता है ये डोग मज़े से अपनी जगा पर सो रहा होता है तो रोबोट वैक्यूम कलीनर को देखर वहां से भागने लगता है इस वीडियो में एक मोंकी सबजी को खराब कर रहा है शायद ये मोंकी इस सबजी की तूटने की अवाज को इंजवाय कर रहा है जिसे ये बार-बार करके सुनना चाह रहा है और जब इसके माली को इसकी सखरकत का पता चलेगा तो इसका क्या हाल होगा दोस्तों अगर आपके घर के सामने ढलवान है तो अपनी गारे की हैंड ब्रेक लगाना ना भूलें वरना आपका हाल भी कुछ इस तरह का होगा इस शक्स के गिसमत अच्छी थी कि इसकी गारी सामने गेट से थोड़े ही डिस्टेंस पर रुक गई वरना इसका और इसकी गारी का बुरा हाल होने वाला था दोस्तों इस शक्स को देखें कि ये किस तरह अपने लाउन की घास को काटने के लिए स्केर स्कूटर के इस्तमाल कर रहा है हलांकि ये पार्क इतना बड़ा नहीं कि इसकी घास काटने के लिए इसका इस्तमाल किया जाए दोस्तों कि आपने पहले कभी इस तरह की पैरागलाइडिंग देखी है ये श transmit किस तरह अपने दोस्त के पैराशूट पर खड़ा होता है ये सच में कमाल की ट्रिक है इसे करने के लिए special training की जुरूरत होती है दोस्तों इस वीडियो में देखें किस तरह ये डोग अपने मालिक को काम नहीं करने दे रहा हो सकता है ये डोग इस काम करने की अवाज से तंग हो रहा हो या पिर इसे अपने माली की तवज्जों चाहिए जिसकी वैसे ये इस तरह से कर रहा है दोस्तो इस वीडियो में एक कैंगरू और एक कुता इस तरह से लड़ रहे हैं जैसे ये एक प्रफेशनल फाइटर्स हैं वो साथ में बैठा कुता एक रैफरी है इस वीडियो में एक कुते की हरकतें कितनी खुबसूरत लग रही है ऐसा लग रहा है ये कुता किसी म्यूजिक को बड़े मज़े के साथ इंजवाय कर रहा है दोस्तो देखें ये दोनों शक्स पार्क में बैठे मज़े से केले खा रहे होते हैं तो ये खाती वहां आ जाता है और दोनों से चीन के खाने लगता है और साथ वाले शक्स के तो मूँ से भी चीन लेता है दोस्तो इस वीडियो में देखें इस शक्स के साथ कितना बुरा होता है ये विचारी से कुछ खिलाने के लिए गाड़े का शिशा नीचे करता है तो ये जराफा इसके मुँँ के ऊपर छींग देता है दोस्तो दिखने में ये एक 3D टूर लग रहा है मगर ये वीडियो चाइना के एक गाउं से लिया गया है जहां पहाडों के दरम्यान ये खुबसर ट्रैक बनाए गए हैं दोस्तो इस वीडियो में देखें ये शक्स एक सीगल को पकड़ने के लिए एक अजीब सी ट्रिक का इस्तमाल करता है ये वाकिए ही एक कमाल की ट्रिक है इसे ये शक्स पहले एक मचली को दिरिया में फैंकता है तो एक सीगल इसे खाने के लिए आता है तो ये शक्स फॉरन पानी में कूद कर इसे पकड़ लेता है दोस्तों जब आपको पता हो कि आपको कोई ऐसी चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती तो आप कुछ इस तरह की हरकतें करते हैं इस वीडियो में मजूद शक्स भी कुछ इसी तरह से इस कुट्टे को तंग कर रहा है दोस्तों क्या आपने कभी किसी कुट्टे को इस तरह से शोपिंग करते देखा है लगता है इसके मालिक ने इसके साथ जाने से इंकार कर दिया तो ये कुट्टा खुद ही अपनी चीजें खरीदने के लिए मार्किट आ गया दोस्तों इस कुट्टे को देखें किस तरह ये एक पहार से नीचे की तरफ भाग रहा है और भागते भागते गिर जाता है मगर ये कुट्टा हिम्मत नहीं हारता और फरण उठ खड़ा होता है वाकि इसकी हिम्मत को दाद है कि गिरने के बाद फिर से भागने लगा दोस्तो इस शक्स को देखिए कि इस तरह आपने गाउं में उड़ने वाली मट्टी का बंदोबस्त कर रहा है इस तरह करने से ये रास्ता एक सड़क की तरह तो नहीं बनेगा लेकिन कुछ अस्ता के लिए इस मट्टी धूल से इस गाउं वालों की जान छूट जाएगी तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ दोस्तो आपको वीडियो पसंद दे होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद दी तो इसे लाइक कोमेंट और शेयर करना मत भूलें थैंक्स वर वाचिंग